वीडियो देखने से पहले और चैनल पर कमेंट करने से पहले इसे सब्सक्राइब जरूर करें और बेल आइकन को दबाना बिल्कुल ना भूलें दोस्तों में शावाद आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ एलेक्टिक पॉइंट में आज मैं आपके लिए RC हेलिकॉप्टर लेकर आया हूँ तो जो आप अपनी स्क्रीन पर RC हेलिकॉप्टर देख रहे हैं उसके अंदर प्रॉब्लम यह है कि यह डैड है चल नहीं रहा है तो आज इस वीडियो में मैं स्टैब बाइ स्टैब बताऊंगा कि इस प्रॉब्लम को किस तरी के ठीक के जाए और मैं जितने भी डिफरेंट डिफरेंट कॉंपोनेंट्स इसके अंदर लगे हुए हैं सबके बारे में भी बताऊंगा आपको सबकी जानकाड़ी दूँगा अगर वैं खराब हो जाए तो इसको किस तरी के ठीक करें और इसकी पूरी कार्ड़े पढ़ना लिए आज आपको इस वीडियो में समझाओंगा तो चलिए फ्रेंट्स हम पनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं झाल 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 यह देखिए यहां पर इसका ओन आफ स्टार्ट लगा हुआ है जो कि तूट चुका है तो अब मैं इस वीडियो में इस स्टार्ट को चेंज करूंगा और यह भी बताऊंगा कि इस स्टार्ट को कैसे चेंज किया जाए और उसकी जगाब कौन कौन सा स्टार्ट लगा सकते ह यह सुच बहुत तरीकी क्वाल्टी में आते हैं अलग-अलग डिफेंट डिफेंट शेप्स में आते हैं साइज में आते हैं और जो में सुच मुझे मिला यह छोटे वाला सुच मुझे मिल गया और मैं आपको यह बताओं कि यह पहले जो आईपोड आया करते थे उसके अंदर यह सुच लगा रहता था तो यह सुच उसी का है आते हैं आते हैं झाल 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 झाल